हेलो बच्चों, तो कैसे आप सभी? मैं हूं Vishwas Rana, आपका एसएसटी का टीचर, एंड आप देख रहे हैं फाउंडेशन गुरु। आज जो होने वाला है सभी को पता है पार्ट 2। अगर अभी तक आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो आपको डिस्क्रिप्शन पे वो नीचे है ना, उधर आपको मिल जाएगा, पार्ट 1 का लिंक मिल जाएगा और पार्ट आने वाली वीडियो का भी लिंक आपको साथ-साथ में मिलता भी रहेगा। ओके, एंड अगर आपको और updates चाहिए तो आप मेरा WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हो, वो भी आपको नीचे दिए गए लिंक में मिल जाएगा। सब नीचे प्रोवाइडेड है, एक बार आप नीचे चेक कर लेना जो भी आपको चीज़ें प्रोवाइडेड हो। नोट्स वगैरह आपको यहाँ पर नहीं मिल सकते भाई, लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको नोट्स वगैरह सब प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, आज जो हम पढ़ेंगे चैप्टर वो पढ़ेंगे Nationalism In Europe का सेकंड पार्ट है, making of Nationalism In Europe, कि यूरोप में कैसे Nationalism आया था, आज हम ये पढ़ेंगे। ओके, इससे पहले मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ। एक बच्चे ने ना मेरे से पूछा था कि सर इसमें इंपॉर्टेंट क्या-क्या है, Nationalism In Europe में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है एंड क्या-क्या इसमें पेपर में आ सकता है। ठीक है, तो भाई मैं देखो सिंपल सा आपको बता देता हूँ क्या-क्या इंपॉर्टेंट है इसमें और क्या-क्या आ सकता है। जैसे कि सबसे पहले हम ये पेंटिंग की बात करते हैं, तो ये पेंटिंग इंपॉर्टेंट है। ये पेंटिंग पूछ लेते हैं कि किसने ये पेंटिंग बनाई थी। ओके, एक नंबर के हिसाब से हमें पता है अभी फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन बेटा मान के चलो इंपॉर्टेंट है, पेपर में ये पक्का आएगा ही आएगा। ठीक है, ऐसा हो नहीं सकता कि फ्रेंच रेवोल्यूशन आपसे पूछा ना जाए। ये पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या आता है, नेपोलियन कोड आता है। वो कोड ऑफ कंडक्ट बताया था ना मैंने आपको, वो कोड ऑफ कंडक्ट इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर में बहुत बारी इसके ऊपर क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, 5 मार्क्स के हिसाब से मैंने आपको बताया ये। ओके, बाकी आपको इसमें से सब पता है ये, ठीक है, ये सारा इंपॉर्टेंट है। और बेटा एक और बात मैं इसमें बात बताना चाहूंगा, काफी बच्चों ने एक और बात पूछी थी कि सर अगर पेपर में नेपोलियन कोड आता है, देखो अच्छा लगा मेरे को, बच्चे डाउट्स पूछते हैं ना, मेरे को और अच्छा लगता है। ठीक है, एक बच्चे का डाउट था कि सर 5 नंबर का क्वेश्चन आता है, ध्यान से सुनना मेरा मेरी बात, 5 नंबर का क्वेश्चन आता है और अगर हम क्या बस ये पॉइंट्स लिखे जैसा आपने लिखा है तो क्या हमको 5 नंबर मिल जाएंगे? देखो बेटा एक सिंपल सी बात बोलूंगा, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो दो दो लाइन में तो बहुत अच्छा है। मैं ज्यादा नहीं बोल रहा आपको, मैंने बस इतना बोला है कि दो दो लाइनों में आपको एक्सप्लेन करना है बस। आप दो दो लाइनों में एक्सप्लेन कर दूंगा बेटा, नंबर आपको टीचर फुल में से फुल देगी, 5 मार्क्स पूरे देंगी बस। और क्या चाहिए, और हमको चाहिए क्या जिंदगी में, बस 5 नंबर मिल जाएंगे। अगर आप ऐसा लिखोगे, देखो सिंपल सी बात है, एक बच्चे ने ऐसा लिखा है और एक बच्चे ने उसको एक्सप्लेन करके भी लिखा हुआ है, तो किसको ज्यादा नंबर मिलने की चांसेस है, जिसने ज्यादा करके लिखा हुआ है।
उसको मे बी चार मार्क्स मिल सकता है आपको इसमें। वो टीचर बोलेगा भाई क्या है ये फ्यूडल सिस्टम क्या है, मेरे को एक लाइन में तुम समझा नहीं सकते थे। वहाँ पर नंबर कटने के आपके चांसेस बढ़ जाते हैं बेटा, ठीक है। चलो आज हम बात करते हैं nationalism in Europe, making of nationalism in Europe. देखो making of nationalism in Europe से ना स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि चिंगारी चली थी फ्रांस में, आग फैल गई पूरे यूरोप में। फिर से बोलो मेरे साथ, चिंगारी चली थी फ्रांस में, आग फैल गई पूरे यूरोप में। ये क्या बताना चाह रहा हूं आपको, ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा। एक चिंगारी, छोटी सी चिंगारी, वो कहां पर चली थी? वो चली थी फ्रांस में चली थी, ठीक है। और एक और लाइन आपके पेपर में आती है, इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर मैं बोलूं तो, ठीक है। व्हेन फ्रांस स्नीज, जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को कोल्ड मतलब बीमार हो जाता है। भाई अगर छींक मेरे को आ रही है तो ऐसा थोड़ा ना कि पूरे यूरोप को कोरोना हो जाएगा। <laughs> मगर ऐसा ही हुआ, जब फ्रांस को हुआ छींक आई तो पूरे यूरोप को कोरोना हो जाएगा। एक ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है आपके पेपर में, और ये क्वेश्चन दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, पेपर में आप देख सकते हो, बहुत बारी पूछा भी गया है। ओके चलो, तो making of nationalism in Europe हम आज पढ़ेंगे कि Nationalism in Europe कैसे आया। ओके, तो सबसे पहले ना हमने ये बात पता होनी चाहिए कि पूरे यूरोप में ऑटोक्रेसी थी, मतलब राजा का तंत्र था, राजतंत्र था, और जिसके खिलाफ सब लोगों ने बोला था कि राजतंत्र को हटाना है, ठीक है। और पूरे यूरोप में अगर मैं बताऊं तो पूरे यूरोप में मैं बस दो कंट्री, दो जगहों को मेन फोकस करके चलता हूं, एक है ईस्टर्न यूरोप और एक है सेंट्रल यूरोप, क्योंकि यहां पर ऑटोक्रेसी थी, ठीक है, मोनार्क थे यहां पर, और लोगों ने चाहा। और देखो जब मोनार्क रूल आता है, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग मोनार्क होगा, तो अपनी एक कलेक्टिवनेस, एक यूनिटी उनकी खत्म हो जाती है। उस यूनिटी को दोबारा हमने बिल्ड करना था। उस यूनिटी को कैसे बिल्ड करते? उन्होंने बोला भाई क्या करे, क्या करे, क्या करे। उन्होंने बोला हमको एक ऐसा चाहिए कि डिफरेंट लैंग्वेज नहीं, एक लैंग्वेज बोले, ठीक है। उनके अंदर कलेक्टिवनेस नहीं थी, वो होती है ना यूनिटी, वो नहीं थी, क्योंकि सब अलग-अलग जगह बटे हुए थे, उनका कोई कॉमन कल्चर नहीं था। अगर एक कल्चर होगा तो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा कंट्री के लिए भी और लोगों के लिए भी एक बेनिफिशियल रहता है। मगर उधर क्या था, उधर बेनिफिशियल यही नहीं था कि वहां पर कॉमन कल्चर नहीं था, उनका कोई कॉमन कल्चर नहीं था, हर कोई व्यक्ति डिफरेंट लैंग्वेज बोलता था, अलग-अलग उनकी लैंग्वेज होती थी, अलग-अलग वो लैंग्वेजेस में बात करते थे, अलग-अलग उनके एथनिक ग्रुप होते थे। जिस भी बच्चे को एथनिक ग्रुप का मतलब नहीं पता, क्योंकि पावर शेयरिंग हमने अभी तक पढ़ाया नहीं ना, क्या करे, ठीक है। तो एथनिक ग्रुप का मतलब होता है, क्या पता इन फ्यूचर पढ़ा भी तू पावर शेयरिंग अगर आप बोलोगे तो। बच्चों की डिमांड आई थी Nationalism in Europe की, इसलिए यूरोप पढ़ा रहा हूं मैं।
अगर आप जानते हो, अगर आपकी कोई डिमांड है कि सर ये वाला चैप्टर पढ़ा दो प्लीज़, तो आप क्या करो WhatsApp group में मेरे जुड़ जाओ, उसमें इस चैप्टर के बाद मैं आपको दो ऑप्शन दूँगा, आपको एक ऑप्शन चूज करना होगा, ठीक है, मैं उसमें आपको पढ़ा दूँगा। तो डिफरेंट एथनिक ग्रुप थे कि मतलब अलग-अलग एथनिक ग्रुप था, वो कहते हैं एक एथनिक ग्रुप होता तो ज्यादा बेनिफिशियल रहता, ठीक है। अगर मान लो डिफरेंट लोग रहेंगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है ना, लोगों को भी दिक्कत होएगी और क्यों उनमें यूनिटी नहीं रहेगी, फिर हर एक का कल्चर अलग होगा और कोई किसी के कल्चर को इतना मानता नहीं था उस टाइम पीरियड में। मेन बात तो ये भी थी, ठीक है। अब बात करते हैं एक एग्जाम्पल के तौर पे इन्होंने दिया, हैब्सबर्ग एक एम्पायर था, ठीक है, जो ऑस्ट्रिया पे रूल कर रहा था। सिंपल एक एग्जाम्पल है भाई, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, पैचवर्क बना दिया था डिफरेंट रीजन्स में लोगों के लिए, मतलब पैचवर्क पता होगा आपको शायद, एक प्रॉपर एक एरिया बना दिया था उन्होंने, किसके लिए, अलग-अलग लोगों के लिए, मतलब डिफाइन कर दिया था कि हाँ भाई ये इसका है, ये इसका है, ये इसका है, ठीक है। और अलग-अलग एरिया में जैसे टायरोल, ऑस्ट्रिया, स्कॉटलैंड, इन्होंने अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इन्होंने बोल दिया भाई ये इधर रहेंगे, ये इधर रहेंगे, वो इधर रहेंगे। और अगर जब मैं बोल रहा हूं अलग-अलग से मतलब है मेरा, तो उन्होंने ना दो सोसाइटी क्रिएट कर दी थी, दो सोसाइटीज क्रिएट कर दी थी। एक थी जो बहुत अमीर हो गए थे और एक थे जो बहुत गरीब हो गए थे। अभी कैसे सोसाइटीज डिवाइड करी थी वो मैं आपको बताता हूं। उससे पहले छोटा सा एग्जांपल देख लेते हैं, एक और एग्जांपल देते हैं। हंगरी में क्या हुआ था, आधी पॉपुलेशन मैग्यार बोलती थी, हंगरी में आधी पॉपुलेशन हैग्यार बोलती थी और आधी जो थी वो अपनी डिफरेंट लैंग्वेजेस थी, ठीक है। तो भाई इंडिया में भी देख लो, ये डिफरेंस तुमको इंडिया में भी दिख जाएगा, ठीक है। और ग्लेशिया में देखे तो अरिस्टोक्रेट्स बोलते थे, पॉलिश लैंग्वेज बोलते थे, पॉलिश एक लैंग्वेज होती है। अब अरिस्टोक्रेट्स एंड मिडिल क्लास, ये अरिस्टोक्रेट्स, अरिस्टोक्रेट्स, ये अरिस्टोक्रेट्स है क्या, ये कौन है अरिस्टोक्रेट्स, ठीक है, और क्या चाहते क्या है। तो भाई देखो दो डिफरेंस आते हैं पेपर में, बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। What is the difference between aristocrats and peasantry, ये दो डिफरेंसेस आपसे पेपर में बहुत बार पूछे जाते हैं कि अरिस्टोक्रेट्स एंड पीजेंट्री में क्या डिफरेंस है। तो सिंपल सी बात मैं आपको बताकर चाहूँगा, अरिस्टोक्रेट मतलब रिच मान लो, अमीर लोग, एंड पीजेंट्री मान लो पुअर लोग। अब अरिस्टोक्रेट रिच है, देखो अब आप आंसर खुद दोगे, बोर्ड में मत देखना दो मिनट, अब बोर्ड में मत देखो, सिंपल सी बात बताना है, ठीक है। अब अमीर कौन, अरिस्टोक्रेट्स, गरीब कौन, पीजेंट्री। डोमिनेट कौन करेगा, अरिस्टोक्रेट करेगा। किसके ऊपर करेगा, पीजेंट्री के ऊपर करेगा, डोमिनेट करेगा। अरिस्टोक्रेट्स डोमिनेट करेगा पीजेंट्री के ऊपर। समझ में आई बात? अब पॉपुलेशन किसकी ज्यादा होएगी, ज्यादा पॉपुलेशन किसकी होएगी? अब गरीब लोग ज्यादा होते हैं, अमीर लोग ज्यादा होते हैं। <laughs> पीजेंट्री की पॉपुलेशन ज्यादा होएगी, अरिस्टोक्रेट्स की पॉपुलेशन कम होएगी।
ठीक है, अच्छे अच्छे घरों में कौन रहेगा? ऑब्वियस सी बात है, जो अमीर होएगा वो अच्छे घरों में रहेगा, जो गरीब होएगा वो बुरे घर में रहेगा, थोड़े से वो किराए के घर में भी रह सकता है। तो ये जो थे ये किराए के घर में टेनेंट्स होता है, किराए के घर में, या फिर इनका स्मॉल लैंड था और इनके बड़े बड़े लैंड, बड़े बड़े लैंड थे इनके। उधर ना उस टाइम पीरियड में फ्रांस में ना माना जाता है जो उनकी, जैसे अगर मैं बोलूं आपको जो फ्रेंच बोलेगा वो बहुत अमीर माना जाता था उस टाइम पीरियड में। वैसे अगर मैं बोलूं पॉलिश लैंग्वेज बोल रहा हूँ भाई बड़ा अमीर है, और अगर कोई लोकल लैंग्वेज बोलता था तो उसको बहुत गरीब माना जाता था। तो वैसे ही अगर हम बात देखें जो फ्रेंच बोलते थे उनको बोला जाता भाई हाई सोसाइटी का, ओ भाई हाई सोसाइटी, राम राम। इंडिया में भी तो ये होता है, आज भी होता है। इंग्लिश बोलते हो ओ भाई क्या बात है, एजुकेटेड बंदा है। और हिंदी बोलते हो आ गवार है। हिंदी में मतलब देखा वो हमारी नेटिव लैंग्वेज है, ठीक है। उस समय भी यही होता था। मैं इसमें लाइव एग्जांपल देता हूँ। मेरा एक फ्रेंड है, वो ना बाबा वगैरह में बिलीव नहीं रखता। मैं कहता, मैं, आ, मैंने पूछा क्यों? कहता बस मेरे को एक ही बाबा ढंग का लगता है। मैंने कहा कौन? उसने एक बाबा का नाम बताया। मैंने कहा ये, मैंने क्यों ये बाबा क्यों ढंग का लगता है? कहता है ये मेरे को एजुकेटेड लगता है। मैंने कहा एजुकेटेड क्यों लगता है? कहता है इंग्लिश में बोलता है। मैं उससे मैं फिर मैं भिड़ पड़ा। मैंने बोला एजुकेटेड एंड लिटरेसी में डिफरेंस है। हम इसको एजुकेटेड नहीं बोलेंगे जो बंदा इंग्लिश बोल रहा है, हम उसको बोलेंगे यस ही इज लिटरेट। अगर इंग्लिश बोल रहा है तो शायद उसको लिखना भी आता होगा। वो एजुकेटेड नहीं है, लिटरेट होता है जिसको लिखना हो या जिसको पढ़ना आता हो। आप लैंग्वेज के बेसिस पर किसी को जज नहीं कर सकते हो। एक हिंदी बोलने वाला व्यक्ति आईएएस का इंटरव्यू क्रैक कर सकता है, आईएएस का एग्जाम क्रैक कर सकता है, और एक इंग्लिश बोलने वाला जो होता है वो अनएम्प्लॉयड भी रह सकता है। फायदा क्या हुआ? इंग्लिश का क्या अचार डालोगे घर पे? हाँ? ठीक है, तो वहां पर भी सेम था। अरिस्टोक्रेट्स जो थे उनको बोला जाता भाई हाई सोसाइटी में रहते हैं, एंड पीजेंट्री को बोला जाता था अरे लो सोसाइटी में रहते हैं। इनको क्वालिफाइड लीडरशिप थी, इनके अंदर एक अंदर ही लीडरशिप आ जाती है अपना आप ही। जो अमीर होते हैं ना, हाँ भाई ऐसा करना तूने, तूने ऐसा करना, तूने ऐसा, ये अपना आप लीडरशिप बिल्ड हो गई थी। और ये अंडर क्वालिफाइड की वजह से इनकी लीडरशिप जो थी वो थोड़ी बेकार हो गई थी। समझ में आई बात? तो ये जो था डिफरेंस था, मैंने आपको बताया अरिस्टोक्रेट्स एंड पीजेंट्री में डिफरेंस था ये। अब इन दोनों के अलावा भी एक टाइप के लोग होते हैं जिनको हम बोलते हैं मिडिल क्लास लोग। ये मिडिल क्लास नहीं है भाई, ये बंदा <laughs> टॉनी स्टार्क। चलो मिडिल क्लास लोग। अब मिडिल क्लास में कौन-कौन आते हैं? बिजनेसमैन, टीचर्स, डॉक्टर्स, ये भाई ये ना पूरे यूरोप की बात कर रहा हूं मैं आपको, ये पूरे यूरोप की बात है कि यूरोप में अरिस्टोक्रेट्स एंड पीजेंट्री रहते थे पूरे यूरोप में। ये बस फ्रांस की बात नहीं है, पूरे यूरोप में दो टाइप के लोग रहते थे, तीसरे टाइप के लोग भी डेवलप होने लगे धीरे धीरे, जिनको हम बोलते हैं मिडिल क्लास लोग। ना ही वो ज्यादा गरीब थे ना ही वो ज्यादा अमीर थे, उनको हम बोलते हैं मिडिल क्लास पीपल बोलते हैं, ठीक है। ये वर्किंग क्लास पॉपुलेशन इनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Working class population. Working class population हम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये अभी वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, जो मेहनत से कमा रहे हैं, खा रहे हैं अपना, ठीक है, इसलिए हम इनको मिडिल क्लास बोलते हैं। बिजनेसमैन हो गए, प्रोफेशनल्स, टीचर्स, डॉक्टर्स, ठीक है। इनके अंदर ना दिमाग होता है, ये थोड़े समझदार होते हैं। अब जब मैंने बोल दिया समझदार तो इन्होंने देखा भाई ये गलत हो रहा है, इन्होंने नोटिस किया भाई ये जो तुम कर रहे हो ये गलत है। क्या कर रहे हो गलत है? ये जो डिफरेंट सोसाइटीज तुमने बांट दिया ना, अमीर गरीब, ये जो सोसाइटीज तुम बांट रहे हो ये गलत है। अमीर रिच पीपल जो है वो पुअर पीपल को डोमिनेट कर रहा है, वो गलत है। तो इन्होंने लगा ऐसा नहीं होता, ठीक है। ये जो थे एजुकेटेड थे, इन्होंने एक डिमांड करी, इन्होंने डिमांड करी लिबरल की। ये चाहते थे लिबरलिज्म। क्या चाहते थे? लिबरलिज्म। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, आज नहीं बताऊंगा, ठीक है। एक दिन में एक चैप्टर आ रहा है, अगर 15-20 मिनट का भी चैप्टर तुम देख रहे हो तो I think it is enough for you, okay. इतना घबराने की बात नहीं है, कैसे होगा सिलेबस बहुत इजीली हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है, ओके। मगर जो इजी चैप्टर है बेटा वो खुद कर लेना, मैं डिफिकल्ट चैप्टर्स सबसे पहले पुट अप कर रहा हूं सो that आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए, इस बात को समझना, ठीक है। कल को ये मत बोलना सर आपने पावर शेयरिंग चैप्टर तो पढ़ाया नहीं था, आपने बोला था पूरे चैप्टर की रिवीजन की मगर पावर शेयरिंग तो करवाया नहीं, डेवलपमेंट आपने करवाया नहीं। बेटा ये चैप्टर मैं अभी नहीं करवाऊंगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं, आप सभी को पता होगा, डेट शीट आ चुकी है, I think ये बात आप सबको पता होगी, ठीक है। तो आप जल्दी से जल्दी जाओ और ये अच्छे से पढ़ो, ओके, क्योंकि लिबरलिज्म, अब जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें मैं आपको क्या बताऊंगा कि मिडिल क्लास के लोगों ने क्या डिमांड करी, वो क्या चाहते थे, कुछ तो चाहते होंगे ना वो, वो क्या चाहते थे उसको हम बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। और वही चाहते थे लिबरल Nationalism. अब लिबरल बहुत बड़ी टर्म मैंने बोल दिया है, छोटा सा एक वर्ड का एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं, इसका मतलब होता है फ्रीडम।
बस आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, बस ये होता है इसका मतलब। तो बस आज के लिए इतना काफी है। उम्मीद करता हूं आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपने मेरा फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा तो जल्दी से जाइए, लिंक आपको नीचे बायो में मिल जाएगा। थर्ड लेक्चर में अगर आप जाना चाहते हो तो इसके बाद डायरेक्ट आपको आ जाएगा, वरना इधर स्क्रीन पर आपको कहीं शो हो जाएगा थर्ड लेक्चर, आप उसमें क्लिक करके आराम से जा सकते हो। ओके, एंड अगर ये लेक्चर्स आपको पसंद आ रहे हैं तो अपने दोस्तों के साथ जल्दी से ज़्यादा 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 शेयर करो, सो दैट उनका भी थोड़ा सा भला हो जाए। भाई तब तक के लिए see you guys, tata, take care, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय बच्चों।